नमस्कार दोस्तों, इस तरह का मिनी टच यदि आपके घर में है तो आज इस टच को आप अपने घर बैठे रिपेयर करें। कैसे रिपेयर करना है हम आज की वीडियो में बतलाने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ हम चार्ज करके देख लेते हैं। चार्ज में लगाते ही जो टॉर्च है जल जाता है आगे और पीछे का जो लाइट है बिल्कुल सही जल रहा है, लेकिन निकालने के बाद में क्या हो रहा है कि टॉर्च बिल्कुल नहीं जल रहा है। तो आज हम इस टॉर्च को रिपेयर करेंगे, देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो खोलने के बाद सबसे पहले ध्यान देना है कि बैटरी का वायर कहीं से टूटा तो नहीं है। तो इसमें जो बैटरी है, बैटरी का कनेक्शन बिल्कुल सही है। तो सबसे पहले मल्टीमीटर से, यदि आपके पास मल्टीमीटर है तो मल्टीमीटर से चेक कर लेंगे तो पता चलेगा कि वोल्टेज जो है नीचे की तरफ भाग रहा है। तो नीचे की तरफ भाग रहा है। उसके बाद में चार्जिंग लीड लगाकर चेक करेंगे कि बैटरी पर सप्लाई मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो चलिए लाइट को हम ऑफ कर देते हैं और यहाँ पर बैटरी पर हम वोल्टेज चेक करेंगे। तो देख रहे हैं बैटरी पर वोल्टेज जो है सेम चार वोल्ट के आसपास में मिल रहा है, यानी कि बैटरी चार्ज कर रहा है। तो यहाँ पर आपको क्लियर हो गया कि बैटरी ही ख़राब होगा। तो इसको कुछ समय के लिए हम छोड़ देंगे, पाँच मिनट दस मिनट। उसके बाद फिर निकाल कर लीड को चेक करेंगे। यदि बैटरी कुछ चार्जिंग हो जाता है तो ठीक है। तो यहाँ पर देख रहे हैं एक वोल्ट से चार्ज हुआ था, उसके बाद में माइनस में जा रहा है। इस तरह के जो वोल्टेज है माइनस में जा रहा है। तो इससे क्लियर हो गया कि बैटरी ही ख़राब है, माइनस में नहीं जाना चाहिए। जितना चार्ज हो गया चार्ज उतना ही बतलाना चाहिए। तो आपके पास पिन वगैरह होगा तो यहाँ प्लस पर इसको होल्ड करेंगे। इसमें गैस वगैरह भी बढ़ जाता है, ज़्यादा ओवर चार्जिंग की वजह से क्या होता है कि बैटरी वोल्टेज नहीं बतलाता है, तो इससे भी हो सकता है। तो यहाँ पर मैंने फिर से इसको चेक कर लिया तो एक वोल्ट के करीब करीब बतला रहा था, उसके बाद में फिर भी माइनस में जा रहा है। तो इसको कुछ समय के लिए फिर हम चार्ज करके देख लेते हैं, यदि सही हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो बैटरी को चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं चेक करने के बाद में एक वोल्ट से नीचे माइनस में फिर भी जा रहा है। तो अब हम इस बैटरी को चेंज करेंगे। तो मेरे पास एक बैटरी है, ये भी लिथियम में बैटरी है, जो कि एलजी लिख कर आता है। एलजी का है नहीं, लेकिन एलजी लिख कर इस पर आता है। तो चलिए ब्लैक और रेड वाला वायर को दोनों को हम काट लेंगे। काटने के बाद में इस पर भी सप्लाई चेक करेंगे कि ये जो बैटरी है लगाने से पहले चेक कर लेना है कि बैटरी सही है कि नहीं है। तो ये जो बैटरी है बिल्कुल सही बतला रहा है वोल्टेज, तो ये जो बैटरी है सही है। अब इस बैटरी को हम क्या करेंगे कि चेंज कर देंगे।
तो चेंज करने से पहले एक चीज़ और ध्यान देना है कि इस पर माइनस और प्लस का जो वायर है देख लेना है कि कौन सा माइनस है कौन सा प्लस है, इस पर लिखा भी रहता है। तो माइनस वाला पर ब्लैक वाला वायर को सोल्डिंग कर देना है और प्लस वाला पर रेड कलर का वायर सोल्डिंग कर देना है। तो चलिए हम दोनों पॉइंट पर दोनों वायर को सोल्डिंग कर लेते हैं और उसके बाद में हम इसको चार्ज करके देखेंगे। तो यहाँ पर जल रहा है, देख लेते हैं, देख रहे हैं लाइट जल रहा है बिल्कुल। पहले क्या हो रहा था कि चार्जिंग में लगाने के बाद में जो इंडिकेटर था ग्रीन ही जल रहा था, ग्रीन रेड दोनों जल रहा था। अब चार्जिंग लगाने के बाद में केवल रेड ही जलेगा, ग्रीन नहीं जलेगा। यदि इस तरह का टॉर्च चार्जिंग में लगाने के बाद में ग्रीन और रेड जल रहा है तो आपको पूरा क्लियर हो जाना चाहिए कि बैटरी पर सप्लाई जा रहा है, इसलिए रेड और ग्रीन दोनों लाइट जल रहा है। और यदि आपका बैटरी सही होगा तो केवल रेड ही जलेगा। इसमें ये जो चीज़ दिया है वो बहुत अच्छा है। तो चलिए इस टॉर्च को हम फिट करके फिर से चार्जिंग लगाकर चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरह का छोटा-छोटा जो प्रॉब्लम है आप अपने घर पर ही सोल्व कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं, यदि इसके बारे में कुछ जानकारी है तो। तो दोस्तों आप लोगों से एक और रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और वीडियो यदि अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों यहाँ पर देख रहे हैं लाइट जो है बिल्कुल सही जल रहा है। अब चार्जिंग लीड लगाकर इसमें चेक करके देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले इस ग्रुप को अच्छी तरह से इस टार्च के कैबिनेट को बैठा कर देख लेंगे। तो दोस्तों देख रहे हैं जो ग्रीन लाइट पहले जल रहा था रेड, और अब जो है बिल्कुल रेड ही जल रहा है। तो यहीं से मालूम चल जाएगा कि बैटरी जो है टार्च का बिल्कुल सही है या ख़राब है। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसी लगी आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से हम फिर मिलेंगे, तब तक चलते हैं दोस्तों, जय हिंद।